CRPF paramedical भर्ती 2020। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर आपका फिजिकल प्रोसेस शुरू हो चुका है और लगातार इतने दिनों में फिजिकल प्रोसेस में सभी सेंटरों में कितने कितने कैंडिडेट फिजिकल क्वालिफाई हो रहे, डॉक्यूमेंटों में किन किन अभ्यर्थियों को बाहर किया जा रहा है, आखिर फिजिकल में क्या क्या प्रक्रिया यहाँ पर आपसे करवाई जा रही है, वो कौन सी छोटी छोटी गलती है जिसके कारण बहुत सारे कैंडिडेट बाहर हो रहे, आखिर रनिंग में कितने कैंडिडेट क्वालिफाई हो रहे हैं, साथ ही रनिंग कहां पर करवाई जा रही है, इसको लेकर पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले। ये वीडियो देखने के बाद में आपके CRPF पैरामेडिकल भर्ती 2020 से रिलेटेड एक भी कोई भी डाउट आपका नहीं रहने वाला। बिल्कुल दोस्तों, आप चाहे वाटर कैरियर के हो, स्वीपर हो या कुक हो, बिल्कुल सभी का फिजिकल प्रोसेस सेम ही हो रहा है। इस वीडियो में उसी के बारे में सारी जानकारी आपको बताए। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए और आगे आने वाली CRPF पैरामेडिकल भर्ती 2020 से जुड़ी हर प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। साथ में दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपका फिजिकल कितनी तारीख को और कहां पर है। साथ ही उन अभ्यर्थियों के लिए भी बड़ी अपडेट है जिनका एडमिट कार्ड ऑफलाइन उनके घर पे नहीं आया, लेकिन जिनका नाम लिस्ट में है वो क्या करे, कैसे एडमिट कार्ड लेके उनको जाना है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले मैं यहां पर आपको यही बता देता हूं कि जिन कैंडिडेटों का एडमिट कार्ड ऑनलाइन आया है, ऑफलाइन नहीं आया, उन कैंडिडेटों के लिए मैं बता देता हूं, वो जो लिस्ट जारी की गई है उस लिस्ट का प्रिंट आउट लेके फिजिकल सेंटर जा सकते हो, जिसमें आपका नाम है उसे अंडरलाइन करके आपका जितनी तारीख का फिजिकल है उस तारीख को आप लेके जा सकते हो, वो आपका मान्य होगा। अब बात आती है दोस्तों फिजिकल प्रोसेस में, लगभग बात करें तो लगभग सेंटरों में 250 के लगभग कैंडिडेटों को बुलाया जा रहा है। काफी ज्यादा सेंटर है, अलग अलग सेंटरों में अलग अलग स्टैंड से बुलाए जा रहे हैं। अगर बात करें हम तो यहाँ पर 250 में से कितने कैंडिडेट रनिंग क्वालिफाई कर रहे हैं, बिल्कुल दोस्तों लगभग 250 कैंडिडेट बुलाए जा रहे हैं, जिनमें से एक्यूरेसी अगर बात करें तो लगभग 230 के लगभग कैंडिडेट, बिल्कुल 220 से लेकर 230 के लगभग कैंडिडेट हर सेंटर में उपस्थित हो रहे। अब बात आती है 220, बिल्कुल कम से कम 20 से 25 कैंडिडेट ही एब्सेंट रह रहे हैं, बाकी के जो बचे हुए कैंडिडेट है बात करें तो आज जो फिजिकल हुआ है जिसमें लगभग 230 कैंडिडेट प्रेजेंट हुए थे और सबसे पहले उनकी रनिंग ही करवाई गई थी, बिल्कुल रनिंग करवाई गई थी और रनिंग है वो सड़क पे करवाई गई थी, 1600 मीटर की रनिंग। बिल्कुल जो रनिंग आपकी करवाई गई उसमें काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट, मतलब लगभग बात करें तो यहाँ पर एक कैंडिडेट है वो यहाँ पर फिजिकल में बाहर हुआ था। 230 कैंडिडेटों में से लगभग बात करें तो निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा कैंडिडेट रनिंग क्वालिफाई कर रहे।
कई सेंटर ऐसे हैं जहां पर पूरे के पूरे सेंटर है जो कैंडिडेट है वो रनिंग क्वालिफाई कर रहे हैं, तो रनिंग में कोई भी कैंडिडेट बाहर नहीं हो रहा है। जैसे दोस्तों आपकी रनिंग हो जाती है उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप में आपका हाइट और हाइट के बाद में आपका चेस्ट होता है और उसके बाद में वेट होता है। अब बात आती है हाइट में जो कैंडिडेट बाहर हो रहे हैं वो ही हो रहे हैं, उसके अलावा चेस्ट में भी बहुत कम कैंडिडेटों को बाहर किया जा रहा है, लेकिन हाइट में किसी को भी नहीं बख्शा जा रहा है जिनकी हाइट कम है। जो फिजिकल के समय जो आपका जो नोटिफिकेशन आया था तो उसमें आपकी जो हाइट का क्राइटेरिया दे रखा है उससे अगर आपकी हाइट कम है तो आपको हाइट में बाहर निकलने का यहाँ पर चांस आपका बन सकता है। उसके अलावा दोस्तों जो कैंडिडेट हाइट वेट चेस्ट में क्वालिफाई होते हैं उन सभी का डीवी होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। वहीं पर कुछ सेंटरों में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, जबकि कुछ सेंटरों में ट्रेड टेस्ट के समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने की बात कही जा रही है। लेकिन आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ में जरूर लेके जाइएगा। टेंथ की मार्कशीट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट से मूल निवास प्रमाण पत्र कहते हैं और कास्ट सर्टिफिकेट, इतने डॉक्यूमेंट तो आपको साथ में लेके ही जाने होंगे। अगर आपके पास में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो भी आप साथ लेके जा सकते हो। बिल्कुल दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों आपका होगा रिटन टेस्ट, और उसके लिए कम से कम बात करें तो आपको दो से लेकर चार महीने का समय मिल सकता है। रिटन टेस्ट होगा और रिटर्न में जो कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे उन्हीं सब का ट्रेड टेस्ट होने वाला है। तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। बहुत सारे कैंडिडेट अभी भी कमेंट करते रहते हैं कि सर फिजिकल वाले दिन ही रिटन टेस्ट होगा या ट्रेड टेस्ट होगा। तो दोस्तों ट्रेड टेस्ट पहले नहीं होगा, पहले रिटन टेस्ट होगा और रिटन टेस्ट के बाद में भी आपको काफ़ी ज़्यादा समय मिलेगा ट्रेड टेस्ट के लिए। और फिजिकल के बाद में कम से कम मान के चले तो एक से लेकर दो महीने या ढाई महीने तक आपको समय मिल सकता है रिटन टेस्ट के लिए। तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए और आगे आने वाले CRPF पैरामेडिकल भर्ती से रिलेटेड हर प्रकार की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।